अगला प्रश्न है महाराज श्री कि राधे राधे महाराज श्री, हम स्टूडेंट हैं, हमारे लिए नियम बताएं, हम कैसे साधना करें।
हमारे किशोर शरण जी कभी स्टूडेंट थे और दसवीं में, फिर ग्यारहवीं, फिर बारहवीं क्लास में, और मेरा खूब सत्संग करते थे। उस समय आप कैसे भजन करते हैं उनको बताएं, क्योंकि आप भी स्टूडेंट लाइफ में हमारा सत्संग सुनते थे, भजन करते, तो आपके अनुभव के आधार पर जरा इनको गाइड करेंगे।
जी महाराज। महर्षि, स्टूडेंट लाइफ में आपकी विशेष कृपा रही, जो बहुत करीब से सत्संग मिला, उस सत्संग का ही असर रहा, जो नाम जप चलता रहा। आप स्टूडेंट भी हैं, समय निकाल सकते हैं भजन करने के लिए अगर आप चाहें तो। चाह की अगर कमी है तब भले ही परेशानी हो, नहीं तो आप पूरा समय अधिक, मैं कहता हूँ कि ज़्यादा नहीं, आप जितनी मर्जी पढ़ाई कर रहे हो, चाहे आईएएस की कोचिंग भी कर रहे हो, फिर भी आप समय निकाल के पढ़ सकते हैं। देखिए, जैसे आप स्नान करने के लिए गए, अब स्नान करना है, जीभ तो कुछ नहीं कर रही, समय देख करके नाम जप कर लीजिए। स्नान करने के बाद आपने वस्त्र पहन के तैयारी की, अपना कोचिंग सेंटर या स्कूल या कॉलेज गए। मैं जब पढ़ता था, स्कूल जाता था, आधा घंटा मुझे जाने में लगता था, तो आधा घंटे में छः माला हो जाती थी, पाँच मिनट के हिसाब से, तो छः माला वहाँ कर ली, आने में जाने में।
हम्म, हम्म। आने में, जाने में, नहाने में,
बिल्कुल महाराज जी। और अभ्यास करें तो स्कूल में अगर टीचर पढ़ा रही है वो समझ भी आता है और नाम जप भी चलता है, अभ्यास है, कथा सुनते हैं बिल्कुल, और कथा समझ में भी आती है, नाम जप भी।
हाँ, यहाँ देखा कितने नाम जप करते, कथा सुनते, कथा भी पूरी समझ में आ रही है और नाम जप भी चल रहा है।
तो ऐसे आप पढ़ते पढ़ते टीचर के सुनते हुए, पढ़ाई करते हुए भी नाम जप कर सकते हैं, अधिक से अधिक भजन कर सकते हैं।
और ओम प्रकाश भी देखो पढ़ते थे।
बिल्कुल महर्षि, उनके तो महर्षि चरित्र में आया भी है, बल्कि आप श्री ने एक जगह लिखा है कि मैं ऐसी स्थिति में रह रहा हूँ जो महात्मा गांधी जी भी साउथ अफ्रीका में ऐसे माहौल में नहीं रहे, उस स्थिति में भी वो भजन कर गए और भगवत प्राप्ति उस छोटी सी उम्र में कर ली।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
तो कैसी भी स्थिति में आप कर सकते हैं, बस असली बात है कि चाह होनी चाहिए। और चाह कैसे उत्पन्न हो, तो महर्षि ने बड़ा सुंदर एक जगह नाम जप साधना में लिखा है कि मलिन मन में चाह उत्पन्न नहीं होती, और मन को पवित्र करने का कलयुग में सबसे सरल उपाय है नाम जप। जितना अधिक से अधिक हो, सुबह उठते सारी जीभ ऐसे प्रारंभ हो जाए जैसे किसी मोटर का बटन ऑन कर दिया हो, बस वो मोटर का बटन ऑन किया, मोटर चलती रहे चलती रहे चलती रहे सुबह से लेकर रात्रि तक, बस जीभ नाम जप करती रहे। जितने समय जो खाना है जितना खाना खा लीजिए, जितना बोलना है बोल लीजिए, जितना सोना है सो लीजिए, उसके अलावा एक भी समय एक भी सेकंड व्यर्थ न जाए। अगर कुछ ही दिन आप, ज़्यादा नहीं, कुछ ही दिन आप अभ्यास करके देखिए, जीवन में भी आनंद आएगा। उसके अलावा अनुभव तो आप लाभ लीजिए।
यानी काम छोड़ करके भजन नहीं करना, बल्कि काम करते हुए जब आपकी जीभ खाली बैठी कुछ नहीं कर रही है, उस समय वो समय नाम में लगा दो बस, उसी से कम से कम चौंसठ माला तो आप आराम से कर लेंगे।
बिल्कुल।